आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत, welcome. आज मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए बड़ा मन खुश होता है जब हम देखते हैं कि हमारे लगाए हुए पौधे बहुत ज्यादा फल रहे फूल रहे हैं। और ये देखिए VaijyantimalakaMoti कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ये देखिए। और मैं आपको ध्यान से आप देखिएगा, बता रही हूँ, जो हरे रंग के मोती हैं वो कच्चे हैं अभी, और जो ग्रे कलर के हैं और डार्क ब्लैक कलर के हैं, थोड़े मतलब कलर डार्क हो गए, और कुछ वाइट हैं, वो पक चुके हैं। और जो ये लाइट ग्रे में है, थोड़ा ग्रीनिश सा लिए हुए ग्रीन के साथ, ये जो है अभी थोड़ा पकेगा, ऐसे होते हैं। और देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और आपको कथा तो मालूम ही होगी कि कृष्ण जी ने मोती बोए थे जब नंद बाबा के गले से माला छीन ली थी। इसकी कथा है, बच्चे होते हैं छोटे छोटे, और जमीन में बो दिया था, और वो तो ईश्वर थे, विष्णु स्वरूप, और वहां पर पूरा बाग उग गया था। और कुछ वीडियोस मैं देखती हूँ, कहते हैं कि बहुत बड़े बड़े वृक्ष हैं, इनके वृक्ष नहीं होते, इनका प्लांट होता है। ये देखिए, और फूल कैसे आता है मैं आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये तो खैर सेहरा बेल है हमारे, दिखाती हूँ थोड़ी, देखिए कितने खूबसूरत, इनका भी नज़ारा ले ही लीजिए। ये देखिए, मैंने की है इनकी बहुत सारी वीडियोस शेयर। ऐसे होते हैं देखिए, बस फूल ऐसे नहीं होते कि कोई पूरा फूल खिलेगा। ये देखिए ऐसे जैसे होते हैं ना, ये धान की बाली, या आप कह सकते हैं भुट्टा होता है जो एक मक्की, उसकी बाली, ऐसे होते हैं। देखिए ऐसे मोती होते हैं। और इनमें ये देखिए, मैं ध्यान से देखिए आप कि उधर डंडी लगी है जहां पर ये लगे हैं मोती, और उसके आगे उसके उनके मुख पर ये देखिए एक ग्रीन, ये ब्राउन कलर की जो डंडी सी निकली है, यहाँ से छेद होता है, इधर भी छेद है और उधर भी, तो इनमें छेद नहीं करना पड़ता इन मोतियों में, ऐसे होते हैं ये स्वाभाविक ईश्वर के बनाए हुए। ये देखिए मोती झड़ झड़ के ऐसे इनके पौधे उग जाते हैं। अब मैं आपको दिखा रही हूँ बेबी प्लांट, देखिए कैसे, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप जड़, ये मोती है समझिए, बीज मतलब वैजयंती माला का मोती। ये देखिए, ये जब गिरता है भूमि में, ये देखिए ऐसे दोनों तरफ से आप देख रहे हैं, मैं बहुत ध्यान से आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए।